नमस्कार आपका स्वागत है हम हमारे मृतपरिजनों की याद में उनकी तस्वीरे हमारे घर में दिवारों पर लगाते हैं लेकिन इन तस्वीरों को दिवारों पर लगाते समय कई बार हम दिशा एवं स्थान का ध्यान नहीं रखते हैं जिस कारण हमारे पुर्वज हम से नाराज रहते हैं, वास्तु शास्त्र में मृत्वेक्ती की तस्विरे लगाने के लिए योग्य दिशा एवं स्थान के बारे में बताया गया है, ताकि घर में वास्तुदोश निर्मान ना हो। पित्र हमारे पुर्वज होते हैं, जो मृत्यू के पश्चात परलोक में जाते हैं, जिसे पित्र लोक भी कहा जाता है, हमारे परिजन जैसे हमारे पिता, दादा, परदादा और इसी तर हमारी मा, दादी, परदाधी, इत्यादी हमारे पित्र है, रेगवेट के अनुसार, प इस वीडियो में हम जानेंगे हमारे पित्रों की पूजा कैसे करनी चाहिए और हमारे पुरोजों की तस्विरे घर में की स्थान पर लगानी चाहिए तो चलिए बिना दिरीकिये जान लिते हैं पर उससे पहले अगर अपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब् पित्र पक्ष में पित्र अपने परिवार के साथ रहने के लिए पित्र लोग से धर्ती पर आते हैं। उनकी पूझा करना, उन्हें नैवे दियारपित करना तता उनकी प्रिय वस्तो का और अन्न का दान करना हम सभी का कर्तव्य होता हैं। वास कर सके और उनका आशिर्वाद हमें सदव ही प्राप्त हो सके सब सब पहले आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि जिस्मरत वेक्ति की फोटो आप अपने घर में लगाने जा रहे है वह अब आपके बीच में नहीं है और नहीं वो भगवान है आपको नहीं उनकी फोटो के सामने अपनी कोई इच्छा, दुख, क्रोध जैसी भावनाय वेक्त करनी चाहिए और नहीं भगवान की तरह उनकी पूजा करनी चाहिए किवल स्राद्ध की दिन और पित्रपक्ष में ही उनकी पूजा करनी चाहिए कई घरों में ये देखने को मिलता है कि लोग अपने पूरवजो अथवा भुजर्गों की चित्र, पूजा घर में भगवान की चित्र अथवा प्रतिमा की समक्ष लगाते है जो किसी भी तरह से ठीक नहीं है इसका अर्तम ऐसे समझ सकते है कि चाहे कितना ही बड़ा महापूरुष क्यों न हो वो कभी भी भगवान की बराबरी नहीं कर सकता मनुष्य मृत्यों के बाद पंच्य तत्वों में विलीन हो जाता है जबकि इश्वर का स्तित्व अजर एवम अमर है यही कारण है कि भगवान और मनुष्य बराबर नहीं हो सकते यह अलग बात है कि पुरोजों के लिए हर मनुष्य के मन में अटुच रद्धा और आदर का भाव होता है इसलिए घर में पुरोजों के चित्र लगाए जाने चाहिए लेकिन इने भगवान के कक्ष के निकट नहीं लगाना चाहिए तीसरी बात परिवार के किसी ऐसे वेक्ति की फोटो दिवार पर ना लगा है जिसकी आकाल मृत्य हो यानि बचपन में या जवानी में मृत्य हुई हो अब घात यानि दुरगटना में मृत्य हुई हो या फिर उस वेक्ति ने आत्मात्य की हो ऐसे वेक्ति की फोटो दिवा नहीं लगानी चाहिए और नहीं एक साथ बहुत सारे पित्रों की फोटो एक ही दिवार पर लगानी चाहिए इसे अशुब माना गया है। वरतात्मा पुरोजो की पूजा विदी विदान से उनके श्राध्य और मृत्य तिती की दिन अवश्य करनी चाहिए भले ही पित्रों की फोटो की नित्य पूजा न करनी हो लेकिन उनकी फोटो की साफ सफाई का ध्यान अवश्य रखे उन्हें नीमित रूप से साफ करते रहे तो दोस्तो ये थे कुछ नियम जिनके अंतरगत आप अपने घर में अपने पित्रों की तस्वीर लगा सकते हैं अपने पित्रों का आशिरवाद हमारे घर परिवार के लिए बहुत आवश्यक होता है और उनकी गरपा दर्ष्टी से घर की नकारत्म कुर्जा बादित होकर घर में सकारत्म कुर्जा व्यापत होती है इसलिए अपने पित्रों का आदर और सम्मान सहित उनकी मृत्य तिति पर तता पित्र पक्ष में उनका श्राद्य जरू करें उमेदे ये जान करें आपको अच्छी लगी होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंड में जय स्रिक्ष्ण जय पित्र देव अवश्य लिखे धन्यवाद